हाय स्टूडेंट, GIT का ऑनलाइन क्लास में आप सबका स्वागत है। और आज की क्लास में पढ़ेंगे कि यदि HTML में बॉडी का कलर करना हो या बॉडी में इमेज लगाना हो तो कैसे लगाते हैं। हाँ, चूंकि जो पिछली क्लास में आप लोग बताए थे एक बार रिवीजन कर ले रहे हैं, ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले हम आप लोग बताए थे ऐसे बेसिक स्ट्रक्चर बनाना, याद है ना? बेसिक स्ट्रक्चर क्या होगा कि सबसे पहले जब आप आएंगे तो नोटपैड में बताए थे आपको बेसिक स्ट्रक्चर कि आप ऐसे HTML open करेंगे। क्या ओपन करेंगे? HTML। और HTML को फिर आपको क्या करना होगा? क्लोज करना होगा। क्या करना होगा? अब उसी HTML के अंदर आपको बनाना है पहले हेड। क्या बनाना है? हेड बनाना है। और हेड के अंदर जब आएंगे तो आपको हेड के अंदर देना होगा टाइटल, याद है ना? हेड के अंदर क्या देना होगा? पहले हेड क्लोज कर देते, हो जाएगा। यानी कि HTML open हुआ, HTML के अंदर क्या दे दिए, और हेड के नीचे बॉडी रहेगा, ये पता है ना? हेड के नीचे क्या रहेगा? बॉडी। और नीचे हम बॉडी को भी क्लोज कर दिए। किसको क्लोज कर दिए? बॉडी। अब हेड के अंदर आपको टाइटल देना है। हेड के अंदर क्या देना है? टाइटल दे देना है। और फिर टाइटल टैग को ओपन क्लोज करना होगा ना, तो पहले हम टाइटल टैग को ओपन कर लिए और फिर टाइटल टैग को क्या करेंगे? क्लोज करेंगे, हो जाएगा ना। अब उसके अंदर जो आपको हेडर में ऊपर दिखाना वही लिखना होगा, पता है इतना ना? हम बस 9.2 हमको दिखाना तो लीजिए 9.2 हो जाएगा। उसके आगे आएंगे तो हम बताएं क्या क्या चीज, जो भी आपको कंटेंट आउटपुट पे दिखाना उसके लिए कहाँ पे आएंगे? अंदर आ जाएंगे। और यहाँ पे आपको लिखना होगा H1। कौन सा? H1 के अंदर आप लिख लीजिए जो भी आपको प्रिंट करना है। क्या प्रिंट करना है? git padrauna। तो H1 heading को क्लोज करना होगा ना, हो जाएगा, कोई दिक्कत इसमें? उसके बाद से क्या करना होगा, हम बताए थे इसको सेव कर लीजिए। क्या करेंगे? तो सेव करते समय बताए थे index.html नाम लिखना हो। कोई नहीं, अभी इंडेक्स नहीं लिख पा रहे हैं तो छोड़ दीजिए इंडेक्स, दूसरा नाम टाइप कर लीजिए, लेकिन एक्सटेंशन आपको क्या देना होगा? .html बिना स्पेस का। तो ट्रिपल भी नाम दिए है ना। अब इसको जा करके डेस्कटॉप से आप ट्रिपल भी वाला ओपन कर लीजिए। तो देखिए टाइटल 9.2 और उसके अंदर का कंटेंट लिखा हुआ आया है, ये आपको पिछली क्लास में बताया था। हाँ, लेकिन थोड़ा सा प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है कि नोटपैड पे जो हम कोडिंग कर रहे हैं इसमें टाइम लग रहा है।
टाइम लग रहा है ना, क्योंकि ये सारा क्या करना पड़ रहा है, लिखना पड़ रहा है। आ रहा समझे ना, सारा क्या करना पड़ रहा है, लिखना। तो उसके लिए आप लोग एक एप्लीकेशन बताए थे, VS code बताए थे, VS code बताए थे। क्या बताए थे? VS code. तो VS code के लिए बताए थे, आप जब ब्राउजर पे जाएंगे तो सर्च कर लेंगे VS code download हो जाएगा ना। तो पहले वाले लिंक पे आपको क्या करना होगा, जैसे पहले वाले लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपको दिखाई देगा विंडोज के लिए डाउनलोड का ऑप्शन। इसी पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा VS code download होना क्या होगा, स्टार्ट हो जाएगा। दिख रहा है ना। जब डाउनलोड हो जाए तो हम बताए इसको क्या करना होगा, इंस्टॉल करना होगा। और इंस्टॉल करते समय आपको तीन ऑप्शन एनेबल करना होगा, डेस्कटॉप के लिए और ओपन विथ कोड के लिए, हो जाएगा ना। और उसके बाद जब इंस्टॉल हो जाएगा तो बताए थे आपको ऐसे डेस्कटॉप पे आइकन दिखाई देने लगा विजुअल स्टूडियो कोड, हो जाएगा ना। लेकिन आपको यहाँ से कुछ नहीं करना है। बताए थे आप जाइए this PC में, किसमें, this PC में जाएंगे और this PC में जाने के बाद से आपको एक एप्लीकेशन क्या करना होगा, एक फोल्डर बनाना होगा। क्या बनाना होगा, एक फोल्डर। This PC में आ गए और डी ड्राइव में सबसे बेहतर रहेगा ना, तो डी ड्राइव में आ गए और यहाँ आने के बाद से बताए थे एक फोल्डर बना लीजिएगा, हो जाएगा ना। क्या बनाना होगा, फोल्डर। याद रखिए ये कब की बात है कि जब आप क्या करेंगे, VS code को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेंगे, हो जाएगा ना। जब इंस्टॉल हो जाएगा तब आपको कहाँ जाना होगा, this PC और डी ड्राइव में कहीं फोल्डर बना सकते हैं, कोई जरूरी नहीं कि डी ड्राइव में ही बनाएंगे। बट डी ड्राइव हम इसलिए दे रहे हैं कि कभी अगर हमारा Computer फॉर्मेट होता है तो हमारा डी ड्राइव का डेटा डिलीट नहीं होता। आ रहा समझ में ना। तो यहाँ पे एक फोल्डर बनाएंगे और फोल्डर का नाम दे दिया, हम लोग HTML पढ़ रहे हैं ना, क्या पढ़ रहे हैं, HTML। तो नाम दे दिए HTML 9 point, हो जाएगा ना, HTML 9 point. हम सिर्फ फोल्डर का नाम दिए ताकि हम पहचान कर सके कि ये हम लोग का फोल्डर है। आ रहा समझे ना। चलिए, तो एक फोल्डर बन जाएगा ना। अब फोल्डर बनाने के बाद इसके अंदर देखिए कोई डॉक्यूमेंट है आपका, नहीं है, तो हम इसी फोल्डर पर राइट क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करने के बाद हम चले जाएंगे ओपन विद, हाँ सिर्फ दिखाई देगा ओपन विथ कोड, दिख रहा है ना। अब VS code में हम सिर्फ क्यों आए हैं समझ लीजिए, जब नोट पैड हम कोड कर रहे थे ना तो HTML को ओपन क्लोज, हेड को ओपन क्लोज, टाइटल को ओपन क्लोज करना पड़ रहा था ना, टाइम लग रहा था। तो उसके लिए हम VS code का सहारा ले लीजिए, हमारा टाइम क्या होगा, बचेगा।
हो जाएगा ना। तो उसके लिए बताएं, हम एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेंगे VS code, और डाउनलोड करने के बाद एक फोल्डर बना लेंगे HTML 9.2। अब आपको जिस नाम से मन करे उस नाम से बना लेंगे, बस आपको याद रहना चाहिए आपने फोल्डर का क्या नाम दिया, हो जाएगा ना। और उसी फोल्डर पे जब राइट क्लिक करेंगे तो जब open with code VS Code install करते समय ऑन किए रहेंगे ना तभी दिखाई देगा, और जो ऑन नहीं किए रहेंगे तो दिखाई नहीं देगा। तो फिर हम इसमें किस कहाँ क्लिक करेंगे, ओपन विथ। आप जैसा हम ओपन विथ कोड पे क्लिक करेंगे तो आपको ये किस में लेकर के आएगा, VS code में लेकर के आएगा। किस एप्लीकेशन में लाया है, VS code application में। अब यहाँ पे आपको एक न्यू फाइल बनाना होगा। क्या बनाना होगा, न्यू। तो जब हम लोग नोटपैड में थे तो पहले कोडिंग करने के बाद से सेव किए थे ना, तो इसमें पहले ही सेव कर देंगे। तो उसका क्या नाम दिए थे, index.html। तो वैसे यहाँ भी दे देंगे, कोई भी नाम दे सकते हैं, बट .html होना चाहिए। हम दे दिए पहला नाम होम पेज का होता है index.ht, याद रहेगा। सबसे पहले VS code को डाउनलोड करके क्या कर लिए, इंस्टॉल। इंस्टॉल करने के बाद एक फोल्डर बना लिए, फोल्डर का चाहे जो भी नाम दें, और उसी फोल्डर का हम क्या किए हैं, हाँ राइट क्लिक करके ओपन विद कोड। और जब कोड में ओपन किया तो ऐसे का ऑप्शन दिखाई दिया है। तो हमारा फोल्डर यही था ना HTML 9.2 नाम से, क्योंकि पूरा नहीं दिखाई दे रहा, क्योंकि फोल्डर का नाम बड़ा इसलिए बस आधा दिखाई दे रहा है, HTML 9 dot dot करके दिखाई दे रहा है। आ रहा समझ में ना? हाँ आगे क्या है, अब पूरा नाम दिखाई दे रहा है ना, HTML 9.2 AM, इसी नाम से हम लोग फोल्डर बनाए ना। और उसी फोल्डर के अंदर हम क्या बना रहे हैं, index.html नाम से एक फाइल बना रहा है। हो जाएगा ना, बाहर क्लिक कर देंगे तो क्या एक index.html नाम से फाइल बन के आया हुआ है, दिख रहा है ना। तो अब अगर जो आप जाएंगे अपने फोल्डर में, देखिए यहाँ एक फाइल बन के अपने आप आ गया है। ये वाला फोल्डर था ना, एक फाइल बन के आ गया इंडेक्स नाम से, क्योंकि पहले नोटपैड से बना तो वो भी सेव हो रहा था ना, लेकिन ऐसे बन के आ गया है ना। तो अब हम वहाँ पे HTML open कर रहे थे, बॉडी ओपन कर रहे थे, हेड ओपन कर रहे थे, तो समय लग रहा था ना। यहाँ पे आप एक्सप्लेनेशन मार्क करेंगे, क्या करेंगे, एक्सप्लेनेशन मार्क, और ये किससे आएगा, शिफ्ट के साथ 1 से। वैसे 1 दबाएंगे तो एक टाइप होगा, लेकिन शिफ्ट के साथ 1 दबाएंगे तो एक्सप्लेनेशन मार्क आ जाएगा। और बस इंटर कर लीजिए कीबोर्ड से, आया अपने आप इतना टेम्पलेट दिख रहा है ना। इसी को हम लोग स्टार्टर टेम्पलेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्टार्टर टेम्पलेट, जिसका दूसरा नाम बॉयलर प्लेट होता है। दूसरा नाम क्या होता है, बॉयलर प्लेट। याद रहेगा कि जब सबसे पहले हम VS code को डाउनलोड करके इंस्टॉल किए तो एक फोल्डर बना के हम चले गए ओपन विद, Open with code. वहां जाने के बाद हमने एक फाइल बनाया, किस नाम से, index.html के नाम से, हो जाएगा ना। और index.html के नाम से बनाने के बाद से हमको करना क्या पड़ता, HTML open करते, फिर हेड ओपन करते, बॉडी, तो टाइम लगता कि नहीं लगता। तो यहाँ पे सिर्फ हम एक्सप्लेनेशन मार्क करके इंटर कर दिए, इतना टेम्पलेट अपने आप आ चुका। तो आखिर इन सब का मतलब क्या होगा, तो सबसे पहले क्या आया है, डॉक टाइप, यानी कि डॉक्यूमेंट टाइप। ये बताता है आप जो HTML use कर रहे हैं वो कौन सा वर्जन है, क्या बताता है, वर्जन। अगला आएंगे तो HTML के अंदर लैंग्वेज लिखा, और किस लैंग्वेज में दिया है, EN, यानी कि इंग्लिश में दिया है। HTML हमारा किस लैंग्वेज में है, इंग्लिश। HTML के अंदर हम लोग हेड ओपन कर रहे थे ना, यही वाला है ना। HTML open कर दिए और HTML के अंदर क्या ओपन किए हैं, हेड। यहाँ क्या ओपन हुआ है, HTML, HTML, head तो हेड, लेकिन डायरेक्ट हम लोग टाइटल दिए हैं ना, क्या दिए हम लोग, टाइटल। लेकिन आप देखें तो एक एक्स्ट्रा जुड़ के आया मेटा करके, क्या करके जुड़ा है, तो मेटा लग जाने का मतलब पता है क्या है, आप ये हटा देंगे तो भी आपका वेबसाइट बनेगा, ऐसा नहीं है, बट आप सभी डिवाइस में ओपन नहीं कर पाएंगे। सभी डिवाइस का मतलब समझ रहे हैं, Phone में ओपन करेंगे तो Phone की स्क्रीन का साइज काफी बड़ा होता है ना, और Computer के स्क्रीन का साइज छोटा होता है, सही है ना, कह रही है हाँ। यानी कि Phone में स्क्रीन का साइज छोटा होता है और Computer के स्क्रीन का साइज क्या होता है, बड़ा होता है। अब हो सकता है कि हम अगर जो मॉनिटर ही यूज कर रहे हो तो कोई मॉनिटर काफी बड़ा है, कोई मॉनिटर थोड़ा सा छोटा है, आ रहा समझ में ना। तो यहाँ पे मेटा क्या लग जाने का मतलब, मेटा लग जाने का मतलब देखिए दिया व्यू पोर्ट, जो देखा जाएगा उसका कंटेंट अपने आप क्या हो जाएगा, डिवाइस के अनुसार विथ ले लेगा। किसके अनुसार, डिवाइस के अनुसार विथ ले लेगा, आपको विथ देने की आवश्यकता नहीं। जब ये रहेगा आपके कंटेंट में तो आप कोई भी वेबसाइट आप लोग ओपन करते हैं, जैसे हम यही ओपन कर दिए और हम यहाँ से छोटा कर रहे हैं तो क्या देखिए कोई कंटेंट कटेगा, एडजस्ट होता जा रहा है बटन के साथ ना। छोटे डिवाइस में रहेंगे तो ऐसे दिखाई देगा, थोड़े से बड़े में जाएंगे तो ऐसे दिखाई देगा, उससे बड़े में, उससे बड़े में, ऐसे दिखता जाएगा ना। यानी कि ऐसा हो रहा है छोटा करने में कोई कंटेंट कट जा रहा हो, नहीं है ना, क्योंकि उसमें क्या लगाया गया, मेटा व्यूपोर्ट, और उसमें एडजस्टिंग लगाया गया कि अपने आप डिवाइस के अनुसार अपना विथ एडजस्ट कर ले रहा है। आज समझे ना। तो जैसे बॉयलर प्लेट लाएंगे तो आपको मेटा दिख जाएगा, और नीचे टाइटल क्या है आप लोग पता है ना कि जो भी ऊपर दिखाना हो वो हम किस में लिखेंगे। हाँ क्या हुआ, तब काम ही नहीं करेगा दा, क्योंकि विथ का मतलब क्या है, विथ में हाइट और विथ दोनों आ जाएगा। विथ का मतलब चौड़ाई और हाइट का मतलब क्या होगा, उसकी ऊंचाई। तो अब आप बताइए, जब हम लोग वेबसाइट में जाते हैं, ये वेबसाइट अगर जो ओपन कर लिए तो नीचे कर इसका हाइट इसमें कहाँ है, सिर्फ विथ ही है ना, हाइट तो बढ़ता जाएगा, जितना रहेगा उतना कंटेंट बढ़ता जाएगा, क्योंकि स्क्रॉल जुड़ जा रहा है ना। लेकिन विथ ही तो कम ज्यादा होता है ना, यही होगा ना। तो इतना क्लियर हो रहा है ना, इसीलिए अपने आप वहां पे क्या दिया होता है, विथ दिया होता है। क्लियर है ना। और आगे जब जाएंगे तो दिया है बॉडी, तो जो भी हम लोग यहाँ प्रिंट कर रहे थे तो बॉडी के अंदर ही लिखे थे ना, तो यहाँ पे जो भी प्रिंट करना है किसके अंदर, बॉडी के अंदर। तो फिलहाल यहाँ तक समझने में कोई दिक्कत हो तो एक बार क्वेश्चन कर लीजिए, हो जाएगा। क्या बताएं अभी तक, कोड कैसे करते हैं यही बताया ना। कोड करने का तरीका नोटपैड पे भी कर सकते हैं, लेकिन वो हमारा ज्यादा टाइम लेगा, तो टाइम ज्यादा ना हमारा बर्बाद हो उसके लिए बताएं एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेंगे, कौन सा, VS को, और डाउनलोड करके उसको क्या कर लेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे। डाउनलोड करके क्या करेंगे, इंस्टॉल। जब इंस्टॉल हो जाएगा हम बताएं एक फोल्डर बनाएंगे। क्या बनाएंगे, फोल्डर। और फोल्डर का नाम जो भी देना होगा नाम दे देंगे। हाँ, बट हम ये बताएं कि उस पर राइट क्लिक करके ओपन विथ करेंगे। राइट क्लिक करके क्या करेंगे, ओपन विथ किसमें, कोड में। और जब कोड में आएंगे तो आपको कुछ ऐसे ऑप्शन दिखाई देगा, हो जाएगा ना। तो बताएं आप न्यू पे जाएंगे और नया फाइल का नाम बना लेंगे। जब न्यू फाइल बनाएंगे ना तो आपको जो है कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा, हो जाएगा ना। हम बताएं आपको कुछ टेम्पलेट लाना होगा तो एक्सप्लेनेशन मार्क करके इंटर कर दीजिए, हो जाएगा ना। कोई दिक्कत इसमें? अब इतना करने के बाद से टाइटल डॉक्यूमेंट दिया हुआ है, अगर आपको अपना लिखना है तो लिख लीजिए। जैसे हम लिख दिए फर्स्ट वेब, क्या लिख दिए, फर्स्ट वेब, यानी कि फर्स्ट वेबसाइट है अभी। नीचे अब बॉडी के अंदर क्या आपको प्रिंट करना है, तो हम लिख दिए H1 heading print करना है, और हेडिंग में लिख दिए क्या, कंप्यूटर। क्या लिख दिए, कम। तो कंप्यूटर का इंट्रोडक्शन नीचे होना चाहिए ना, तो उसके लिए पैराग्राफ दे दिए, और पैराग्राफ के अंदर हम लोग दे दिए क्या, कोई कंटेंट। तो जब हम लोग MS Word में थे तो equal to rand bracket close enter कर दे तो कुछ पैराग्राफ आ रहा था, याद है, आ जा रहा था ना। वैसे यहाँ पे आप लोरेम करेंगे, क्या करेंगे, लोरेम। देखिए कुछ पैराग्राफ आ जाएगा ना। हम दो लाइन ले लिए, कितना लाइन, दो लाइन ले लिए यहाँ से, मल्टीप्लाई दो, देखिए दो लाइन आया हुआ है ना। क्या लिखे उसके लिए, लोरेम और मल्टीप्लाई, जितना पैराग्राफ जितना लाइन से करेंगे उतना लाइन आएगा, 100 से करेंगे तो 100 लाइन आएगा। हम दो किए हैं तो कितना लाइन आया है, सेव करेंगे और सेव करने के बाद से अब आउटपुट चेक करना। क्या चेक करना है? आउटपुट। और आउटपुट का मतलब पता है क्या होता है कि अगर जितना हम कोड किए हैं तो आखिर ब्राउजर पे कोई सर्च करे तो कैसे दिखाई देगा, यही हमारा क्या कहलाएगा। तो आउटपुट यहाँ से कैसे चेक करेंगे? तो नोटपैड में थे तो सेव करके तब वहां से जाकर ओपन कर रहे थे ना, लेकिन यहाँ पे बस आपको सेव करना है। पहले क्या करना होगा? सेव करना। तो सेव करने के लिए क्या करना है? कंट्रोल एस बटन पता है ना, कंट्रोल के साथ यस हो जाएगा ना। कहता इसमें सेलेक्ट क्या करना है? नोटपैड में फाइल बना के सेव करने के लिए हम लोग सेलेक्ट करते हैं। अगर जो नोटपैड में फाइल बना दिए तो कंट्रोल एस से सेव ही करते हैं ना। तो सेलेक्ट करने का क्या मतलब? कॉपी करना होता तब तो सेलेक्ट करते, कट करना होता तब तो सेलेक्ट करते ना, डिलीट करना होता तब सेलेक्ट करते। लेकिन जब सेलेक्ट डिलीट नहीं करना है फिर हम क्या करेंगे, वैसे सेव कर लेंगे। आया समझ में ना? या तो आप फाइल पे जाइए और यहाँ आपको क्या दिखाई देगा, सेव। सेव हो जाएगा ना। हाँ, आउटपुट देखना है तो हमारे VS code में देखिए एक ऑप्शन दिखाई देगा, किसका? नीचे, नीचे किसका ऑप्शन दिखाई देगा? Go live. क्या दिखाई देगा? Go live. कि लाइव आप चेक कर लीजिए आपको कैसे दिखाई देगा। अगर जो आपके में नहीं दिखाई देगा, यहाँ पे गो लाइव दिख रहा है नीचे ना, अगर जो नहीं दिखाई देगा तो कहाँ जाएंगे? एक्सटेंशन। कहाँ जाएंगे? और लिख लीजिए, सर्च करना होगा आपको लाइव सर्वर। क्या सर्च करना होगा? लाइव सर्वर हो जाएगा। क्या सर्च करना है? Live server. अभी हमारे में इंस्टॉल, इसीलिए अनइंस्टॉल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आप उसको क्या करेंगे, इंस्टॉल वाले बटन पे क्लिक कर देंगे, अपने आप 2 मिनट का समय लगेगा, इंस्टॉल हो जाएगा। अब जैसे इंस्टॉल होगा तो आपको यहाँ दिखाई देने लगा गो लाइव का ऑप्शन। किसका? अब अगर जो अभी तक भी क्लियर नहीं हो तो एक बार दोबारा रिपीट करें, ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले VS को डाउनलोड हो जाएगा ना, डाउनलोड हो जाएगा, लगभग इंस्टॉल भी हो जाएगा। अब इंस्टॉल करने के बाद से हम बताएं आपको कहाँ जाना होगा, कहीं भी एक फोल्डर बना लेना होगा। कहीं भी आपको क्या करना होगा, एक फोल्डर बना लेना होगा। हम this PC में एक फोल्डर बनाए, किस नाम से? HTML 9.2 के नाम से हो जाएगा ना। अब उसके बाद बताए हैं, चलिए फाइल भी डिलीट कर देते हैं। आप इसके अंदर कोई फाइल नहीं है ना, हम बताएं आप इस पर राइट क्लिक करके और फिर क्या करेंगे, ओपन विथ सेलेक्ट करके ओपन विथ कोड कर, तो ये VS code में लेके आ जाएगा ना। तो अभी कोई फाइल नहीं है, हम बताएं कहाँ पे जाएंगे, न्यू फाइल पे जाएंगे और न्यू फाइल पे जाने के बस लिखेंगे index.html हो जाएगा। और एक्सप्लेनेशन मार्क करके हम क्या कर लेंगे, हो जाएगा ना। फिर बताएं आपको अंदर हेडिंग देना होगा, तो आप H1 लिख के इंटर कर लीजिए तो क्या आ जाएगा, हेडिंग। क्या आएगा, हेडिंग आएगा। और हेडिंग में आपको जो भी हेडिंग देना होगा दे ले जाएंगे ना। फॉर एग्जाम्पल हमको देना है कंप्यूटर, हम लिख दिए क्या, Computer के बारे में लिखना है तो हम बोले पैराग्राफ लगा लीजिए। और कुछ कंटेंट आपको चाहिए प्रैक्टिकल के लिए, तो जैसे हम लोग MS Word पे रन करके लेके आ जा रहे थे, वैसे यहाँ क्या करके लेके आएंगे, लोरेम। और जितना पैराग्राफ से मल्टीप्लाई करो उतना पैराग्राफ टाइप कर लीजिए, हो जाएगा ना। अब सेव कर दिए कंट्रोल एस से, सेव हुआ है कि नहीं हुआ ये पता करना है अब। तो आपको यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, 1 दिखाई दे रहा है ना, यानी कभी ये आपका फाइल सेव नहीं है। फाइल पे जाके देखिए, जैसे हम सेव वाले बटन पे क्लिक कर रहे हैं 1 हट गया, यानी कि ये फाइल आपका क्या हो गया है, सेव। कोई दिक्कत इसमें? हाँ, अगर जो जैसे सपोज करिए हम इसमें कुछ चेंजिंग कर दी, फिर 1 आ गया ना, सेव करना है, कंट्रोल एस कर दीजिए, सेव हो गया, हट गया। पहचानने का तरीका पता है, हो गया ना कि कब सेव हुआ और कब सेव नहीं। अब आगे क्या करना है, इसको आउटपुट में देखना ये कैसे आउटपुट दिखेगा। तो बताएं आपको गो लाइव का ऑप्शन दिखाई देगा तो ठीक, और नहीं दिखाई देगा तो कहाँ जाएंगे, एक्सटेंशन, और क्या सर्च करेंगे, लाइव सर्वर। अभी हमारे में इंस्टॉल है और नहीं होगा तो क्या कर लेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे। कोई दिक्कत यहाँ तक? अब इसके बाद से जब आप आएंगे अपने फाइल पे, इसको क्लोज कर दीजिए यहाँ से, तो गो लाइव दिख रहा है ना, क्लिक कर दीजिए, मात्र एक बार क्लिक करना है, तब आपको पोर्ट का ऑप्शन दिखाई देने लगेगा। किसका? तो आउटपुट में आपको दिख रहा है ना आपने क्या लिखा है, ब्राउजर पे ही दिखाई दे रहा है ना, बता रहे कि आपने कंप्यूटर उसके बारे में लिखा है, हो जाएगा। तो बेसिक स्ट्रक्चर के नीचे देखिए दिया होगा चेंजिंग बैकग्राउंड कलर, क्या दिया है, चेंजिंग बैकग्राउंड कलर। यदि हम HTML के माध्यम से ऐसे पेज बना रहे हैं, उसका कलर भी तो करना होगा ना, क्या करना होगा? तो पेज का कलर करने के लिए हम बॉडी के अंदर ही सारा कंटेंट लिखे हैं ना, किसके अंदर लिखे हैं, बॉडी के अंदर। तो जब हम यहाँ पे आएंगे कोड में, तो बॉडी यही है ना, किसके अंदर, बॉडी के अंदर आएंगे तो बैकग्राउंड कलर चाहिए ना, हम लिखेंगे BG क्या लिखेंगे? बीजी। कलर चेंज करना है ना, तो लिखेंगे बीजी कलर, इंटर कर लेंगे। तो जैसे हम बीजी कलर लिखे हैं तो आप देखें तो उसमें दिया है क्या, इन्वर्टेड कॉमा ओपन और क्लोज। नोट्स में दिया है, आप लोग पेज नंबर 6 पे देखिए ना, कोड दिया, बॉडी के अंदर बीजी कलर लिखा, उसके अंदर पिंक कलर लगाया, दिख रहा है ना। तो बस वही हम बॉडी के अंदर क्या लिखे हैं, कह रहा है if we want to change the background colour our website we need to use BG colour property. अगर हमको लग रहा है कि अपने वेबसाइट में बैकग्राउंड का कलर चेंज करना है, हम बीजी कलर प्रॉपर्टी का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके लिए कहाँ जाना होगा, बॉडी टैग के अंदर। देखिए हम कहाँ जा रहे हैं, एक बार रिपीट कर देना दोबारा। बॉडी टैग ओपन हुआ है ना, और यहाँ बॉडी टैग क्या हुआ है, तो इस बॉडी के अंदर जो लिखे हैं बस वही दिख रहा है ना, तो इसी बॉडी के अंदर आ जाएंगे। दिख रहा कहाँ गए हैं, और यहाँ लिखना होगा आपको क्या, बीजी। क्या लिखना होगा, बीजी, यानी कि बीजी बैकग्राउंड, और बैकग्राउंड का जैसे बीजी कलर सेलेक्ट किया अपने आप इक्वल टू इन्वर्टेड कॉमा आया है। अब जो कलर चाहिए वो कलर का नाम लिख लीजिए, हो जाएगा ना। सपोज करिए आपको पिंक कलर ही चाहिए तो पिंक लिखिए और कंट्रोल एस से सेव, और आउटपुट यही आया हुआ है ना, चेंज हुआ है। अगर जब हम कोड पे आ गए और पिंक को हटा कर हम कर दिए, हमको रेड कलर में चाहिए, तो कौन सा कलर लिख दिए, कंट्रोल एस से सेव, और आगे कहाँ पे चेंज हुआ, हो जाएगा। अब अगर जिसको हटा करके अलग कोई कलर चाहिए, ग्रीन चाहिए, येलो चाहिए, लिख लो लोग येलो।
तो हमारे जो हल्का है वो चीज इतना डार्क क्या लेंगे।
हाँ, उसके लिए आगे स्टाइल से बताएंगे, सीएसएस से, आया समझे ना। वहां पे हम कोड भी बताएंगे कलर का। जैसे यहाँ पे कलर का नाम लिखना पड़ रहा है ना, तो वहां पे कलर का कोड लिखना पड़ेगा, हो जाएगा ना। फिलहाल इतना क्लियर है ना। तो आज हमने आपको ज्यादा चीज नहीं बताया, बस क्या चीज कि आप वीएस कोड को डाउनलोड करके इंस्टॉल करने के बाद से आपको एक फोल्डर बनाना है, और फोल्डर पे राइट क्लिक करके ओपन विथ कहाँ कर लेना है, ओपन विथ कोड कर लेना है। और जब ओपन विथ कोड करेंगे ना, तो आपको फिर कहाँ जाना होगा, नया फाइल बनाना होगा, और फाइल का नाम क्या देना है, index.html। और index.html के बाद से आपको एक्सप्लेनेशन मार्क करके क्या करना होगा, इंटर। और हेडिंग और पैराग्राफ आपको प्रिंट करना है तो वही लिख देंगे, हेडिंग और पैराग्राफ। हाँ, नहीं काम करेगा। टेक्स्ट का कलर करना तो स्टाइल से बताएंगे, घबराओ मत तुम लोग। आ रहा समझ में ना? फिलहाल बीजी कलर के लिए क्या लिखना समझ में आ रहा है ना? तो बॉडी के अंदर ओनली क्या लिखेंगे, बीजी कलर, जो कलर चाहिए वो कलर दे देंगे और फिर इसको क्या कर लेंगे, सेव, और सेव करके कहाँ पे आ जाएंगे, हो जाएगा ना। अब याद रखिए जब तक इसको क्लोज नहीं किए हैं तब तक यहाँ से हमको पोर्ट और फिर गो लाइव करने की आवश्यकता नहीं। जब इसको क्लोज कर देंगे यहाँ से, तब फिर यहाँ से क्या करेंगे, पहले पोर्ट करेंगे। पहले क्या कर दिए, पोर्ट, तो फिर गो लाइव का ऑप्शन हाईलाइट हुआ है ना, फिर दोबारा से क्लिक करें तब फिर जाके दोबारा लेके जाएगा आउट। कोई दिक्कत इसमें? कर ले जाएंगे ना। तो आज आप लोग यहाँ तक ट्राई करके आइए लोग, और अगली क्लास में आपको वही बताएंगे कि बैकग्राउंड में यदि अपना इमेज लगाना तो कैसे इमेज लगाते हैं। आ रहा समझ में ना? हेडिंग टैग क्या है, पैराग्राफ टैग क्या है। तो आज आप लोग यहाँ तक ट्राई करके आइए लोग।